हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ छोले की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो शादी और पार्टियों में अक्सर बनती ही बनती है। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को एक बार हम ट्राई करते हैं। तो इस छोले की रेसिपी बनाने के लिए मैंने काबली चना का इस्तेमाल किया है, जो मीडियम साइज़ वाला है। इसे हमने पूरे रात पानी में भिगो करके छोड़ दिया था। ये अच्छे से फूल गया है तो अब हम इसे दो तीन पानी वॉश करेंगे और फिर हम इसका छोला बनाएँगे। ये लगभग 200 ग्राम चने हैं। अब यहाँ पे मैंने थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, जिसे हम ग्राइंडर जार में डाल करके ग्राइंड करेंगे और एक टमाटर के हमने पेस्ट बना करके इस तरीके से रख दिए हैं। तो खड़े मसालों में मैंने गरम मसाला, तेज़पत्ता, एक चम्मच खड़ा जीरा, तीन सूखी लाल मिर्च और थोड़े से प्याज और एक गांठ पूरा लहसुन का लिया है। गरम मसाला का इस्तेमाल आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और दो लौंग का इस्तेमाल किया है। और प्याज मैंने आधा टुकड़ा लिया है, जिसे स्लाइसेस में कट कर लिया है। इन सबको हम ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। और साथ ही मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के प्याज को स्लाइसेस में कट कर लिया है। और यहाँ पे कुकर भी हमारा पूरा गर्म है तो इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल, एक तेज़पत्ता जिसे तोड़कर हम डाल देंगे और साथ ही हम इसमें स्लाइस किए हुए प्याज को भी डाल देंगे। तो छोला जो है वो आप किसी भी कुकिंग ऑयल में जो आप अपने किचन में रेगुलर यूज में इस्तेमाल करते हैं उसमें बना सकते हैं। मैं सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब प्याज को लगातार चलाते हुए हम पाँच से छः मिनट तक फ्राई कर लेंगे जब तक इसका कलर हल्का चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए थोड़ी देर के बाद प्याज का कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें पिसे हुए मसालों को डाल देंगे और मसाले डालने के बाद से हम प्याज के साथ इसे पाँच मिनट तक भून लेंगे, जिससे मसालों में एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। तो यहाँ पे मसालों को हमने पाँच मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। साथ ही हम इसमें जिस टमाटर को ग्राइंड करके रखे थे उसे हम इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को कर लेंगे हम एक बार मिक्स और इसमें आधा कटोरी पानी डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे फिर से हम मसालों को दो से तीन मिनट तक और भून लेंगे। तो यहाँ पे हमने मसालों को दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लिया है। अब हम इसमें जो काबली चना को फुला करके रखे थे उसे हम इसमें डाल देंगे और चना को भी हम मसालों के साथ मीडियम फ्लेम पे छः से सात मिनट तक फ्राई करेंगे। ये वाली स्टेप जो है ये करना बहुत ही ज़रूरी है, इससे छोले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे हमने मीडियम फ्लेम पे छोलों को अच्छे से फ्राई कर लिया है मसालों के साथ। तो अब हम इसमें डालेंगे एक ग्लास पानी, सबको मिक्स करेंगे और कुकर के ढक्कन को कर देंगे बंद और इसमें हम चार से पाँच सीटी लगा लेंगे जब तक कि हमारे छोले अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए।
तो कुकर में हमने पाँच सीटी लगा दिया है और ये देखिए कुकर के ढक्कन को हम खोलते हैं और सारी चीज़ बहुत ही अच्छे से आपस में मिक्स हो गए हैं और छोले भी बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो सबसे लास्ट में हम इसमें थोड़े से पनीर के क्यूब्स डाल देंगे। तो जितने बड़े हमारे चने हैं उसे थोड़े से बड़े बड़े मैंने टुकड़ों में पनीर को काट लिया है। पनीर को डाल देने से इस छोले का टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब हम इन सबको करेंगे एक बार मिक्स। आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे। एक बार इन सबको हम चला देंगे और ढक करके छोले में एक उबाल आने देंगे। तो यहाँ पे छोला में एक उबाल आ गया है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ करते हैं और ये देखिए, वाह, बहुत ही स्वादिष्ट हमारा छोला बन करके रेडी हो गया है। तो मेरी रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.